How to fix Pubg not loading problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि पबजी के इस प्रॉब्लम को आप यहाँ पर कैसे फिक्स कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों अक्सर क्या होता है कि लोडिंग के वक्त आपका जो गेम है वो स्टक हो जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं अभी ओपन नहीं करूँगा पबजी को, क्योंकि दोस्तों मेरा रिकॉर्डर यहाँ पर अभी क्या हो गया है कि ये जो रिकॉर्डर है उसमें स्क्रीन जो है, ठीक है, वो अटक जाता है। तो उसके वजह से दोस्तों यहाँ पर गेमिंग वगैरह ऑन करते हैं तो दोस्तों दिक्कत हो जाते हैं, ठीक है। तो बस मैं आपको यहाँ पर समझा के बता दूंगा कि आखिर आखिर जो है प्रॉब्लम कैसे आते हैं। तो मान लीजिए दोस्तों यहाँ पर आप ओपन कर रहे हैं गेम को, तो गेम ओपन करते वक्त दोस्तों यहाँ पर आपको एक लोडिंग दिखाई दे आ, हमेशा दिखाई देते होंगे कि लोडिंग चल रहा है, उसके बाद जाके दोस्तों गेम ओपन होते हैं, ठीक है। तो उसमें दोस्तों लोडिंग जो है वो अटक जाते हैं। तो अभी उस प्रॉब्लम को जो है कैसे फिक्स करना है, यदि आपको आता नहीं है तो वीडियो को यहाँ पर पूरा जरूर देखिएगा, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों ज़्यादा सॉल्यूशन करने की भी ज़रूरत नहीं है, आप वीडियो को अंत तक देखिए, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो चलिए वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं, इसका रीज़न जान लेते हैं सबसे पहले तो, और इसका सॉल्यूशन करते हैं बाद में, ठीक है। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही साथ दोस्तों bell icon को क्लिक कीजिए ताकि आपको हमारे तरफ से जो है लेटेस्ट अपडेट यहाँ पर टाइम टू टाइम मिलते रहे। यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो उसके लिए भी दोस्तों डिस्क्रिप्शन पर हमने लिंक दे रखा है। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज भी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर वीडियो को शुरू करते हैं और दोस्तों देखते हैं कैसे इसको जो है फिक्स करना है। तो यहाँ पर दोस्तों मान लीजिए आपको कोई प्रॉब्लम आ जाते है लोडिंग का यहाँ पर, ठीक है। तो लोडिंग प्रॉब्लम जो है दोस्तों फिक्स करने का तरीका मैं आपको बता देता हूँ। तो आपको दोस्तों जाना है आपके प्ले स्टोर पर सबसे पहले, और अपना जो पबजी है उसको एक बार चेक कीजिए अपडेट अवेलेबल है या नहीं है। यदि अपडेट अवेलेबल हो जाते हैं तो अपडेट को आप आ, कर लीजिएगा, ठीक है, अपडेट कर लीजिएगा। अपडेट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सॉल्यूशन तो करना ही होगा, ठीक है। सिंपल सा अपडेट से फिक्स नहीं होगा प्रॉब्लम। अपडेट करने के बाद दोस्तों आप चेक करना चाहे तो कर सकते हैं, और उसके बाद दोस्तों प्रॉब्लम फिक्स हो जाते हैं तो ठीक है, यदि नहीं होते तो अगला सॉल्यूशन के लिए आपको जाना होगा, ठीक है। आपको दोस्तों यहाँ पर क्या करना है, नेटवर्क कनेक्शन को चेक करना है। यदि आपका नेटवर्क कनेक्शन यहाँ पर दोस्तों बिल्कुल स्टेबल नहीं है तो उसके लिए दोस्तों आपको वायरलेस नेटवर्क पर जाके मोबाइल नेटवर्क सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो यहाँ पर इसको ओपन करते हैं और दोस्तों यहाँ पर जो प्रीफर्ड नेटवर्क मोड है उसमें जाके नेटवर्क को स्विच करना है। जैसे कि आप जीएसएम पर एक बार लगा दीजिए, उसके बाद 4G में, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपका नेटवर्क रिफ्रेश हो जाएगा। और दोस्तों जब नेटवर्क रिफ्रेश हो जाएगा, नेटवर्क अच्छा हो जाएगा, तो उसके बाद दोस्तों आप जाइए ऐप्स में और दोबारा से आपको ऐप्स में क्लिक करना है। तो यहाँ दोस्तों आपको ध्यान रखना है, आपको ऐप के जगह पर मैनेज ऐप, इंस्टॉल ऐप या तो फिर ऐप मैनेजर करके ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। तो बेसिकली आपको एप्लीकेशन के अंदर पे आना है और यहाँ पर सर्च करना है पबजी मोबाइल, उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर जो फोर स्टॉप का बटन है फोर स्टॉप पर क्लिक कीजिए और उसके बाद स्टोरेज पर जाके इसका डेटा को एक बार क्लियर कर दीजिए। डेटा क्लियर करने के बाद बैक करना है, परमिशन पर जाना है, सारे परमिशंस को अलाउ करना है। उसके बाद डेटा यूजेस पर जाके सारे डेटा यूजेस को भी इनेबल कर देना है। स्लाइडर को क्लिक कीजिए, इनेबल हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर बैक कर ले। उसके बाद जाके मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट कीजिए और दोस्तों देखिए आपका जो लोडिंग का प्रॉब्लम है वो यहीं पर फिक्स हो जाएगा। ठीक है, तो बस आपको ये सॉल्यूशन करना है। और दोस्तों यहाँ पर मुझे पूरा उम्मीद है आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा इन सॉल्यूशन को फॉलो आप करने के बाद। और दोस्तों किसी भी तरह का यदि इसके के, इसी के रिगार्डिंग पर आपको प्रॉब्लम आ जाते हैं तो दोस्तों आप हमें comment डाउन करके बता सकते हैं एग्जैक्टली आपका जो प्रॉब्लम है किस चीज़ में आ रहा है, किस तरह से आ रहा है। और दोस्तों यदि आपके पास कोई भी स्क्रीनशॉट वगैरह रहते हैं तो दोस्तों वो भी आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। और Twitter का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा या तो फिर स्क्रीन पर भी आप देख सकते हैं, बैकग्राउंड पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही। Thanks for watching.